तो आज का हमारा जो अगला टॉपिक है वो है Pollination। ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है और बहुत ही सरल टॉपिक है, है ना। Pollination मतलब परागण। और पहले ये बता दूं कि हम लोग कौन से चैप्टर में चल रहे हैं। हम लोग ट्वेल्थ चैप्टर सेकेंड पुष्पी पादपों में लैंगिक प्रजनन यहाँ चल रहे हैं ना। उसमें हम लोग अ, अनेक पार्ट वीडियो बना चुके हैं, उसके वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया जाएगा, वहाँ आप लोग देख लीजिएगा पिछले वीडियो का लिंक। तो आज का टॉपिक क्या है, परागण है। अब इस परागण को समझने के लिए आपको पहले तो ये समझना जरूरी है कि ये पुष्प के नर जनन और, और मादा जनन अंग कौन-कौन से हैं, है ना। तो आपको पहले बता दूं कि पुष्प का नर जनन अंग, पुष्प का नर जनन अंग को हम लोग बोलते हैं आ, पुमांग। क्या बोलते हैं, पुमांग, है ना, एंड्रोसियम बोलते हैं उसको, ठीक है। दूसरा हम लोग बोलते हैं पुष्प का मादा जनन अंग को बोलते हैं हम लोग जायांग, है ना, गैनेजियम बोलते हैं उसको, है ना। अब पुमंग, पुमंग बहुत सर रहेंगे तो आपको देख बता दूं कि ये सब, ये जो छोटे छोटे चीज़ दिखाई दे रहा है यहाँ पास, है ना, ये गुड़हल का पुष्प का है ये, तो ये सब एक साथ कहलाएगा पुमंग। क्या कहलाएगा, पुमंग। और अकेले इस सब में से किस अकेले को निकालेंगे तो वो कहलाएगा पुंकेसर। क्या कहलाएगा, पुंकेसर, है ना जी। और ये जो बीज से निकला हुआ है ये, ये मादा जनन अंग है। तो इसमें से जो सबसे ऐसे ऊपर में रहता है बहुत सारे, तो इसको हम लोग कंप्लीटली बीज से निकलता है, ये निकाल के दिखाएंगे, तो उसको हम लोग बोलेंगे जयांग। क्या बोलेंगे, जयांग, है ना, सबको। और इसमें से किसी एक को लेंगे यदि, ठीक है, अधिकतर बहुत से पुष्पम के एक ही रहता है, लेकिन बहुत से पुष्पम और बहुत सारे अलग अलग तरीके से रहते हैं, तो बहुत सारे रहेंगे उसको जयांग बोलेंगे। उसमें से किसी एक को लेंगे तो उसको हम लोग बोलेंगे स्त्री केसर। क्या बोलेंगे, स्त्री केसर। मैं इंग्लिश नहीं बता रहा हूँ सबको ना, ओके, स्टेमेन वगैरह बोलते हैं इसको। चलिए, तो ये तो क्लियर हो गया आपको। पुष्प नर जनन अंग क्या है, पुमंग है, उसकी इकाई को पुंकेसर कहते हैं, और मादा अंग कौन है, जयांग, उसकी इकाई को क्या बोलते हैं, स्त्री केसर। अब स्त्री केसर अंडप है, इसको हम लोग अलग अलग तरीके से पढ़ते हैं। मान लो जाए मैं पुमंग के एक भाग को निकालता हूँ, ऐसा है, ठीक है, ये छोटा छोटा भाग, उसको हम उसको बोलेंगे हम लोग पुंकेसर। उसी तरह जयांग के एक भाग को निकालता हूँ, तो एक भाग को नहीं, पूरा कंप्लीटली इसको एक निकाल देते हैं ऐसे, ठीक है, ऐसे बहुत सारे होते हैं। इन दोनों को अलग अलग पढ़ें तो इसका तीन नाम होता है। इसका नाम है परागकोश, इसका नाम है योजी, है ना, कनेक्टिव बोलते हैं, और इसको बोलते हैं पुतंतु। क्या बोलते हैं, पुतंतु। इंग्लिश में बोले तो एंथर, इसको कनेक्टिव, इसको फिलामेंट, ठीक है। इसको बोलेंगे वर्तिकाग्र, इसको बोलते हैं स्टिग्मा, इसको बोलेंगे वर्तिका स्टाइल, और इसको बोलेंगे अंडाशय, ओवरी।
ठीक है, ये नाम आपको दिखेगा नहीं, आप लोग सुन लेना अच्छे से। Anther, connective filament, stigma, style, ovary. ठीक है, तो ये पराग कोश है, यही से हमको पढ़ना है परागकण, परागण। क्या पढ़ना है? परागण। तो एक्चुअली मैं नॉर्मल भाषा में समझा देता हूँ परागण क्या है। ये पराग कोश है ना, इस पराग कोश में बहुत सारे परागकण होते हैं। यही परागकण निकल कर पहुँचता है यहाँ मादा जनन अंग के स्टिग्मा अर्थात वर्तिकाग्र में। बस यही पहुँचने की बस क्रिया है ना, इसी को हम लोग बोल देंगे परागण, पॉलिनेशन। लेकिन इसमें तीन सिचुएशन होती हैं, तीनों सिचुएशन के लिए मैं अलग-अलग तरीका से आपको बताऊंगा। तो पहले आप लोग रियल देख लीजिए पुष्प के बारे में। आ, मेरे पास पुष्प अवेलेबल है, है ना। चलिए तो आपको ये दिखा देता हूँ मैं पुष्प पूरा कम्प्लीटली। मेरे को लाल वाला पुष्प नहीं मिला, ये वाला मिला, ठीक है। तो इसको हम लोग अभी पढ़े, अभी बताया मैंने, जी हाँ। तो ये, ये वाला भाग फिर एक बार दिखा रहा हूँ, जल्दी जल्दी देख लीजिए। ये, ये जो भाग है, है ना, ये सब ये कम्प्लीटली ये मादा जनन अंग है, सॉरी नर जनन अंग है, पुंकेसर। इसको सभी को हम लोग बोलेंगे पुमंग, लेकिन अकेले बस को निकालेंगे तो उसको बोलेंगे पुंकेसर। अकेले को हम लोग निकाल के दिखाएंगे तो ये अकेले बस निकलेगा ऐसा, ठीक है। और ये वाला दिख रहा है यहाँ पर, ये बड़ा सा बीच में ये व-, वर्तिकाग्र है, इसमें से एक दो तीन चार यहाँ पर दिख रहा है ना, तो ये कम्प्लीटली अंदर से निकालेंगे ऐसे यहाँ तक जाएगा, ठीक है, यहाँ तक ऐसे जाएगा। तो ये क्या है कम्प्लीटली हम लोग इसको क्या बोलेंगे, स्त्री केसर इकाई को, ठीक है, स्त्री केसर बोलेंगे उसको, है ना, स्त्री केसर बोलेंगे हम लोग कम्प्लीटली, ठीक है। और ये वाला जो भाग दिख रहा है इसको हम लोग बोलेंगे अंडाशय। क्या बोलेंगे, अंडाशय। अंडाशय अंदर में भाग को निकाल के दिखाया जाए तो इस तरह से दिखाई देगा ये अंडाशय, ये देखिए, है ना। इसके अंदर को हम लोग निकाल के देखेंगे तो यहाँ पर ओवरी दिखेगा, ठीक है। तो ये हो गया कम्प्लीटली, आपको समझ आ गया होगा, ठीक है। ये है अंडाशय, ये, ये स्टिग्मा, ये स्टाइल, सॉरी ये स्टाइल और ये स्टिग्मा, ये वर्तिकाग्र, ये वर्तिका, ठीक है, ये वर्तिकाग्र है सबसे ऊपर वाला, ये वर्तिका, और ये नीचे है वो है अंडाशय, ठीक है। तो हम लोग चलते हैं अब किसमें, <clears throat> परागण की क्रिया। जी हाँ, तो परागण का परिभाषा कैसे देखेंगे उसको समझना है कि ये जो पराग कोश यही से परागकण निकलता है और स्टिग्मा तक पहुँच, स्टाइल सॉरी स्टिग्मा तक पहुँचता है, है ना। तो आपको मैं बता देता हूँ तीन सिचुएशन होती हैं। पहला देखिए, ये पुष्प, एक पुष्प यहाँ पर बना देता हूँ, एक पुष्प मैं यहाँ पर बना देता हूँ। इस पुष्प को छोटा बना देते हैं, इसमें हम लोग बना देते हैं स्टाइल, स्टिग्मा, ये स्टाइल और ये स्टिग्मा, और ये एक ही पौधे में है ना, याद रखना, कितने पौधे में, एक ही पौधे में। अब मैं यहाँ पर एक और पुष्प बना देता हूँ। और आप लोग सोच रहे हैं सर इतना टाइम पास क्यों कर रहे हैं, तीन तीन पुष्प बना रहे हैं। तो तीन तीन पुष्प का ही आप खेल है बच्चा, हाँ तीन पुष्प का। ये पुष्प है किसी अन्य पौधे में, ये पुष्प दोनों एक ही पौधे में। तब देखिए तो किसी पुष्प के, अब इसी पुष्प को ले रहा हूँ मैं, ठीक है, तो किसी पुष्प के परागकोश से, यहाँ पर परागकोश होता है, क्या होता है, परागकोश। तो किसी पुष्प के, इसको परागकोश को अलग अलग से बनाता हूँ मैं, ये परागकोश है, ठीक है। तो किसी पुष्प के परागकोश से, परागकोश से निकले परागकण, इसमें से निकले परागकण, इसमें ये पुष्प के बारे में बता रहा हूँ ना, तो किसी पुष्प के परागकोश से निकले परागकण उसी पुष्प के, अब देखिए यहाँ पर क्या है, ये परागकोश है और ये क्या है, वर्तिकाग्र है। तो किसी पुष्प के परागकोश से, इसी पुष्प के परागकोश से, किसी पुष्प के परागकोश से निकले पराग कणों का उसी पुष्प, यही पुष्प का यही पुष्प में, ठीक है। तो किसी पुष्प के परागकोश से, परागकोश से निकले पराग कणों का उसी पुष्प, उसी पुष्प या उसी पौधे के किसी अन्य पुष्प, उसी पौधे के, ये एक ही पौधा है ना, उसी पौधे के किसी अन्य पुष्प या, तीन सिचुएशन आ गया, या तो उसी पुष्प के बन जाएगा। अब सीधे इसका क्या जाएगा उसको बता देता हूँ। ये परागकोश से पराग का निकलेगा, या तो इसी पुष्प के वर्तिकाग्र में पहुँचेगा, या उसी पौधे के अन्य पुष्प के वर्तिकाग्र में पहुँचेगा, या उसी जाति के किसी अन्य पौधे के पुष्प के वर्तिकाग्र में पहुँचेगा। तीन सिचुएशन है। तो किसी पुष्प के परागकोश से निकले पराग कणों का उसी पुष्प, उसी पुष्प या उसी पौधे के किसी अन्य पुष्प, या उसी पौधे के किसी अन्य पुष्प, या उसी जाति के, उसी जाति के किसी अन्य पौधे के पुष्प, अन्य पौधे के पुष्प के सुग्राहक वर्तिकाग्र, सुग्राहक वर्तिकाग्र तक पहुंचने की क्रिया को परागण कहा जाता है। रिपीट करके सुनिएगा इसको बार बार, ठीक है। यही कहलाएगा परागण। क्या कहलाएगा? परागण। अब हम लोग चलते हैं परागण के प्रकार में। परागण में किसमें चलते हैं? प्रकार, टाइप्स ऑफ Pollination। तो परागण के मुख्य रूप से दो ही प्रकार होते हैं, एक तो स्वपरागण होता है, है ना, और एक तो होता है पर परागण। क्या होता है? स्वपरागण और क्या होता है? पर परागण होता है, है ना। तो दोनों का परिभाषा देखते हैं, ध्यान से देखिएगा। जी हाँ, तो चलते हैं हम लोग स्वपरागण में, और आपको बता देता हूँ कि जो परागण का परिभाषा जिसको लगाया हूँ मैं, वही परिभाषा इसमें भी लागू होगा एक तरह से। देखिए कि परागण का वह प्रकार, स्वपरागण के बारे में बता रहे हैं ना, पर परागण का वह प्रकार जिसमें एक पुष्प के परागकोश से निकले, किसी एक पुष्प है उस पुष्प के परागकोश से निकले परागकण उसी पुष्प के, तीन सिचुएशन बताया था उसमें से पहला सिचुएशन है ना, उसी पुष्प के सुग्राहक वर्तिकाग्र या उसी पौधे के दूसरे पुष्प के सुग्राहक वर्तिकाग्र पर स्थानांतरित होते हैं। दो सिचुएशन, पहला उसी पुष्प में या उसी पौधे के अन्य पुष्प में या दूसरे पुष्प में सुग्राहक वर्तिकाग्र पर स्थानांतरित होते हैं तो परागण की यह प्रक्रिया स्वपरागण कहलाती है। देखिए तीन सिचुएशन में से दो सिचुएशन निकल गया। पहला सिचुएशन की उसी पुष्प में जाएगा, उसी पुष्प के परागकोश से निकलेगा परागकण और उसी पुष्प में जाएगा, उसी पुष्प से निकल गया वो कंप्लीट, एक कंप्लीट हो गया। दूसरा पॉइंट ये है कि उस पुष्प से निकलेगा जरूर, लेकिन उसी पुष्प में ना जाकर उसी पौधे के किसी अन्य पुष्प में जाएगा, कंप्लीट दूसरा। जो तीसरा सिचुएशन है वो पर परागण कहलाएगा, है ना। तो पर परागण बाद में करेंगे, अभी देखेंगे हम लोग। तो परागण के वहाँ प्रकार जिसमें एक पुष्प के परागकोश से निकले परागकण उसी पुष्प के सुग्राहक वर्तिकाग्र या उसी पौधे के दूसरे पुष्प के सुग्राहक वर्तिकाग्र पर स्थानांतरित होते हैं, तो परागण की इस प्रक्रिया को हम लोग बोलते हैं स्वपरागण। पहली स्थिति ऑटोगेमी कहते हैं। ऑटोगेमी मतलब ये जो पहली स्थिति मतलब जिसमें उसी पुष्प के वर्तिकाग्र तक पहुंचेगी उसको बोलते हैं ऑटोगेमी, तथा दूसरी स्थिति अर्थात उसी पौधे के दूसरे पुष्प में पहुंचती है उसको बोलते हैं जीनोटोगेमी कहा जाता है। यह है स्वपरागण, ठीक है। आगे आता है स्वपरागण हेतु अनुकूलताएं। क्यों स्वपरागण के लिए अनुकूलित होती है, अनुकूलन होता है, क्या क्या अनुकूलन होता है देखिए। पौधे द्विलिंगी पुष्प युक्त या उभयलिंगी प्रकृति वाले होते हैं, है ना। मतलब क्या कहा जाए कि यदि पौधे द्विलिंगी होते हैं, दो लिंग उपस्थित होता है ना जी, उसको द्विलिंगी कहते हैं, ठीक है। तो दो लिंगी होने के कारण वो क्या करते हैं, स्वपरागण को प्रेरित करते हैं, अर्थात स्वपरागण होने की संभावना होती है। हमारा पॉइंट का क्या नाम है, स्वपरागण हेतु अनुकूलताएं। तो पहला पॉइंट यही है कि पौधे द्विलिंगी पुष्प युक्त या उभयलिंगी आश्रयी प्रकृति वाले होते हैं। दूसरा, नर जनन अंग अर्थात पुंकेसर तथा मादा जनन अंग अर्थात अंडप, अंडप स्त्री के सर, ठीक है, एक साथ परिपक्व होते हैं। अब दोनों एक साथ परिपक्व होते हैं, जिसके कारण क्या हो सकता है, स्वपरागण हो सकता है। अगर दोनों अलग अलग परिपक्व होते ना तो नहीं हो पाती, सीधी बात ऐसा है। तो नर जनन अंग पुंकेसर तथा मादा जनन अंग अर्थात अंडप एक साथ परिपक्व होते हैं। पौधे के इस गुण को समकालिक परिपक्वता कहते हैं। इतना लिखने की जरूरत नहीं है, लेकिन यहाँ पर लिख देना, क्लियर, ठीक है। तीसरा हम चलते हैं, पुष्पों का अनाकर्षण होना स्वपरागण की संभाव्यता को बढ़ाता है। दूसरे पुष्प के ऊपर आकर्षित जब नहीं हो पाते हैं, या सॉरी पुष्प है वो अनाकर्षित है, मतलब जो कोई भी कीट है, कोई भी पक्षी है, कोई भी चमगादड़ वगैरह जो भी है, वो उस पुष्प में आकर नहीं बैठती, जिसके कारण ना पर परागण नहीं हो पाती है। तो पर परागण नहीं हो पाती है तो कौन सा परागण हो जाती है, स्वपरागण हो जाती है। तो पुष्पों का अनाकर्षण होना स्वपरागण की संभाव्यता को क्या करता है, बढ़ाता है। तीसरा चौथा देखें, स्वपरागण क्रिया को प्रदर्शित करने वाले पादपों के पुष्प छोटे, रंगहीन तथा गंधहीन होते हैं। अब इन्हीं कारण से ही स्वपरागण होता है, क्योंकि गंधहीन होगा मतलब कोई पुष्प में कोई कीड़ा नहीं आएगा और पुष्प का पराग कोश से निकालकर परागण दूसरे पुष्प में नहीं ले जाएगा, मतलब दूसरे में नहीं ले जाएगा, मतलब पर परागण नहीं होगा। तो कौन सा परागण होगा, स्वपरागण होगा। तो चार पॉइंट लिख लेना, ये पॉइंट क्या है, स्वपरागण हेतु अनुकूलताएं।
चलिए तो अगला का पॉइंट आता है स्वपरागण के अंतर्गत ही चल रहे हैं ना सब। सबसे पहले हम लोग पढ़े हैं स्वपरागण और स्वपरागण हेतु अनुकूलताएं पढ़े हैं। उसका तीसरा नंबर का पॉइंट आता है स्वपरागण के लाभ। और लाभ और हानि को एक साथ बता रहा हूँ मैं, लेकिन आपको अलग अलग बनाना है। स्वपरागण के लाभ पहले लिखना है। तो पहला लाभ है ये है कि परागण की क्रिया है सरलता सुगमता से संपन्न हो जाती है। क्यों? क्योंकि उसी पुष्प से उसी पुष्प में जाना है तो कोई बड़ी दिक्कत नहीं होती है। मतलब पराग परागण क्रिया क्या होती है, सरलता एवं सुगमता से हो जाती है। दूसरा लाभ ये है कि स्वपरागण हेतु परागकणों की अधिक मात्रा में आवश्यकता नहीं होती है, मतलब कम मात्रा में ही जी, छोटी सी मात्रा में भी उसी पुष्प से उसी पुष्प में जाना है जी, इसलिए ना बहुत सारे परागकण की आवश्यकता नहीं होती है। तीसरा, इसमें उत्पन्न पौधे शुद्ध मातृ पौधे के नस्ल वाले होते हैं, मतलब शुद्ध उसी पौधे में जा रहा है, उसी पुष्प में जा रहा है, तो क्या हो जाएगा, एकदम शुद्ध नस्ल के पौधे प्राप्त होंगे, ठीक है। चौथा, जिन पुष्पों में पर परागण नहीं हो पाता है, पर परागण नहीं हो पाता है तो उसमें कौन सा परागण होता है, स्वपरागण होता है। और स्वपरागण के फलस्वरूप क्या होते हैं, बीज विकसित होते हैं। इतना लिख देना चाहता हूँ मैं, ठीक है। आ गया था स्वपरागण की हानियाँ। अब हानि क्या है भाई, लाभ तो है, अब लाभ है मतलब हानि होना जरूरी है, है ना। तो इसमें फलों से बीज, इसमें फलों में, इसके फलों में, है ना, तो इसके फलों में बीज संख्या में कम एवं हल्के होते हैं। मतलब क्या होता है कि बीज की कमी होती है, कम मात्रा में बीज पाए जाते हैं। दूसरा हानि ये है कि स्वपरागण से बनने वाली पीढ़ी दुर्बल एवं रुग्ण होने की संभावना होती है, दुर्बल और रुग्ण टूटने वाले होने की संभावनाएं होती हैं। इसमें केवल एक ही किस्म के पौधे विकसित होते हैं, ओके, ये भी हानि है इसका। तीसरा, नए किस्म के विकास की संभावना नहीं होती है, ये भी इसका क्या है, हानि है। तो अपना ये कंप्लीट हो गया स्वपरागण। अब हम लोग चलते हैं पर परागण में। चलिए तो चलते हैं हम लोग पर परागण में। तो किसी एक पौधे पर स्थित, अब देखिए तीसरा सिचुएशन इसमें लागू होगा, है ना, जो परागण की परिभाषा पढ़े उसमें दो सिचुएशन तो उसमें लागू हो गया। तीसरा सिचुएशन इसमें लागू होता है, किसी एक पौधे पर स्थित पुष्प के परागकोश से निकले परागकण, यहाँ तक तो हम लोग जानते हैं, उसी जाति के, देखिए उसी पुष्प नहीं बोला जा रहा है या उसी पौधे के अन्य पुष्प नहीं बोला जा रहा है, उसी जाति के किसी अन्य पौधे पर स्थित पुष्प के सुग्राहक वर्तिकाग्र तक स्थानांतरित होती है तो उसे परपरागण कहते हैं। इसे एलोगैमी या जीनोगैमी भी कहते हैं। अब तो ये क्लियर हो गया परपरागण क्या है। और परपरागण हेतु अनुकूलताएं देखते हैं, जैसे कि स्वपरागण के लिए अनुकूलताएं देखें ना, इसका जो अनुकूलताएं बहुत ही लंबा है, ठीक है। देखिए स्वपरागण हेतु अनुकूलताएं में पहला नंबर का जो पॉइंट है वो है स्वयं बंध्यता। तो प्रकृति में कुछ ऐसे पुष्प पाए जाते हैं जिसके परागकण उसी पुष्प या उसी पादप के दूसरे पुष्प के वर्तिकाग्र पर गिर जाते हैं।
है ना। अब देखिए मान जाए वही पुष्प है, ये कौन सा सिचुएशन जा रहा है, पहला नंबर का सिचुएशन जा रहा है कि उसी पादप के किसी दूसरे पुष्प के वर्तिकाग्र पर गिर जाते हैं तो उसमें अंकुरण नहीं हो पाता। मतलब उसी पुष्प के उसी पुष्प में जाते हैं उसको हम लोग स्वपरागण बोलते हैं ना। यही वाला बात आ रही है कि उसी पुष्प अगर सुग्राहक वर्तिकाग्र में परागकण है वो गिर जाता है तो एक्चुअली में वो अंकुरण होना चाहिए, परागण होना चाहिए, लेकिन नहीं हो पाती है। यही समझना है आपको कि प्रकृति में कुछ ऐसे पुष्प पाए जाते हैं जिनके परागण, परागकण उसी पुष्प या उसी पादप के किसी दूसरे पुष्प के वर्तिकाग्र पर गिर तो जाते हैं, है ना, लेकिन उसमें अंकुरण नहीं होता है, वे नष्ट हो जाते हैं, फलतः स्वपरागण नहीं हो पाती है। अब स्वपरागण नहीं हो पाती है मतलब कौन सा परागण होगा, पर परागण होगा, जो हम पढ़ रहे हैं, ठीक है। इस गुण को हम क्या बोलते हैं, स्वबंध्यता कहते हैं। दूसरा देखिए एकलिंगता। अब भाई दो लिंग था तो उसी पुष्प का वर्तिकाग्र में उसी पुष्प का पुंकेसर का अर्थात परागकोश का परागकण गिरता था। अब पुष्प ही एक लिंगी है तो स्वपरागण किसी भी हालत में नहीं हो पाएगा, मतलब क्या होगा, परपरागण होगा। देखिए तो एक लिंगता भी परपरागण हेतु क्या है, अनुकूलताएं प्रदर्शित करता है। तो कुछ पौधे स्वयं तथा कुछ के पुष्प एक लिंगी होते हैं जिसके कारण इसमें स्वयं परागण की क्षमता समाप्त हो जाती है, ठीक है, जो कि परपरागण के लिए अनुकूलताएं प्रदर्शित करती है। इतना लिखना बस। आगे का पॉइंट आता है भिन्न काल परिपक्वता। तो क्या होता है कि कुछ पादपों में परपरागण की सफलता के लिए इसके पुंकेसर तथा अंडप अलग-अलग समय परिपक्व होते हैं। देखिए नर जनन अंग और मादा जनन अंग एक साथ परिपक्व होते हैं तो स्वपरागण हो सकती थी, लेकिन एक का पहले परिपक्व होता है तो दूसरा वाला परिपक्व नहीं रहता है, तो इस स्थिति में क्या नहीं हो पाता है, स्वपरागण नहीं होते। तो कौन सा परागण होगा, परपरागण होगा। यही तो बोलते हैं भिन्न काल परिपक्वता। तो कुछ पादपों में परपरागण की सफलता के लिए इसके पुंकेसर तथा अंडप अलग-अलग समय में परिपक्व होते हैं। पौधे के यहाँ गुण भिन्न काल परिपक्वता कहलाती है, ठीक है। इसी फ-, इस, इसके फलस्वरूप अर्थात यह परपरागण को अनुकूलताएं प्रदर्शित करती है। इतना लिख देना लास्ट में। चलिए, तो इस तरह से हमारा परपरागण है उसकी अनुकूलताएं समाप्त होती हैं। अब स्वपरागण में हम लोग इसके बाद क्या पढ़े थे, लाभ एवं हानि। तो इसमें एक नया पॉइंट जुड़ता है, परपरागण के माध्यम या कारक। कारक किसके माध्यम से ही परपरागण होता है, तो बहुत सारे कारक हैं, किसमें केवल मैं दो तीन कारक भी बताऊंगा। चलिए, पहला कारक है अजैव कारक और दूसरा कारक है जैविक कारक, ठीक है। दो कारक हैं, अजैविक कारक और जैविक का, जैवीय कारक। अजैविक में वायु, जल ये है, और जैविक में कीट है, पक्षी है, चमगादड़ है, पौधे द्वारा परागण। मतलब इस, इसके कारक है, पर परागण के कारक हैं। वायु द्वारा भी होता है, जल द्वारा भी होता है। अजैविक है, और जैविक में कीट द्वारा होता है, पक्षी द्वारा भी होता है, चमगादड़ द्वारा भी होता है, तो ये जैविक कारक हैं। इसमें से अजैविक कारक में एक दो ही पढ़ेंगे हम लोग, ठीक है। सबसे पहले आते हैं हम लोग वायु परागण।
है ना। तो वायु परागण क्या होता है कि परागण की क्रिया वायु के माध्यम से पूरी होती है तो उसे वायु परागण कहते हैं, ठीक है। जल से होती है तो जल परागण बोलेंगे, बात समझ आई। अर्थात इस प्रकार के परागण में पराग कणों को सुग्राहक वर्तिकाग्र तक पहुंचाने का कार्य वायु के द्वारा होता है, ठीक है। वायु से उड़कर पहुंच जाती है जी, सीधी बात है, इसलिए इसको बोलते हैं वायु परागण। दूसरा आएगा जल परागण। तो जल परागण में क्या लिखोगे आप लोग, पॉइंट डाल लेना आप लोग। दूसरा हम जल परागण, तो क्या लिखेंगे, परागण की क्रिया जल के माध्यम से पूरी होती है तो उसे जल परागण कहते हैं, ओके। अर्थात इस प्रकार के परागण में परागकणों को सुग्राहक वर्तिकाग्र तक पहुंचाने का कार्य जल के द्वारा होता है। कंप्लीट जल परागण, एक ही पॉइंट में दोनों निपटा दिए, खत्म। <laughs> चलिए, वो तो जैव अजैव के कारण था। जैव के कारण मैं एक बता रहा हूँ आपको, कीट परागण। कीट के द्वारा होने वाले पर परागण कीट परागण कहलाता है। मतलब क्या होता है कि कीट के जो पैर होते हैं उस पैर में ना, जब वहाँ किसी पुष्प का मकरंद को चूसने का कार्य करता है ना, तब उसके पैर में पराग कण पहुँच जाती है और उड़कर वो किसी दूसरे पौधे में जाता है ना, तो उस पौधे में पहुँच जाती है, उस फूल में पहुँच जाती है परागकण और होता है पर परागण। तो कीट परागण क्लियर हो गया। चलिए, कीट परागण के बाद एक आध पढ़ लेना आप लोग चमगादड़ परागण वगैरह को। यदा यदि परागण क्रिया चमगादड़ द्वारा संपन्न होती है तो चमगादड़ परागण कहते हैं, तो दो लिख लेना आप लोग। अब हम लोग आगे पॉइंट में चलते हैं, पर परागण से लाभ। पहला लाभ देखिए, पर परागण से नई किस्में का विकास होता है। उसमें हम लोग लिखे थे नई किस्मों का विकास नहीं होता है, ठीक है। पर परागण से उत्पन्न होने वाली संतति पीढ़ी स्वस्थ, मजबूत तथा आकर्षित होती है, ओके। ये हो गया लाभ। आगे हम चलते हैं पर परागण से हानि। तो पहला हानि, यह निश्चित नहीं होता है क्योंकि एक पुष्प दूसरी जगह है, दूसरे पुष्प दूसरी जगह है, होगा या तो नहीं होगा, सीधी बात। तो यह निश्चित नहीं होती है क्योंकि यह बाह्य माध्यम पर निर्भर करती है। इसके लिए अत्यधिक संख्या में परागकणों की आवश्यकता होती है, ये हानि है ना। अतः पर परागण के लिए पौधे की अत्यधिक ऊर्जा परागकणों के निर्माण में व्यय हो जाती है। तीसरा, पर परागण के कारण बनने वाले पौधे में मातृ लक्षणों की उपयुक्तता नहीं रह जाती। हम लोग पूरा कंप्लीटली जो स्वपरागण पढ़े उसको उल्टा बता रहे हैं, है ना। जंतु परागण वाले पुष्प आकर्षण होने, मकरंद निर्माण, गंध या सुगंध उत्पाद उत्पादन आदि की क्षमता में परिपूर्ण होने में अत्यधिक ऊर्जा का व्यय करते हैं, फिर भी परागण हो ही जाएगा यह सुनिश्चित नहीं होता है। ये सब हानियाँ हैं। तो देखिए इतना सब है हमारा कंप्लीट यहाँ हो गया ये जो टॉपिक है वो। और वीडियो को शेयर कर लीजिएगा, इधर उधर करें, जो भी करना है कर दीजिएगा, ठीक है।